Chief justice Pakistan Yahya Afridi का पहले ही दिन बड़ा फैसला। Chief justice Yahya Afridi ने mansoor ali shah और मुनीब अख्तर को committee में शामिल कर लिया है। आपको बताते चलें, chief justice Yahya Afridi ने mansoor ali shah और मुनीब अख्तर को committee में शामिल किया है। Chief justice Yahya Afridi जजेस committee के सरबराह भी होंगे। Supreme court practice and procedure committee की तश्कील नौ का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। justice yahya afridi ने पाकिस्तान के तीसवें chief justice की हैसियत से हलफ उठाया और chief justice Yahya Afridi आते ही इन एक्शन दिखाई दिए और chief justice Yahya Afridi ने आते ही पहले दिन बड़ा फैसला दिया, जिसके तहत justice mansoor ali shah और मुनीब अख्तर को committee में शामिल कर लिया गया है। Chief justice Yahya Afridi ने कहा कि वो पाकिस्तान की अवाम के लिए कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाएंगे। mansoor ali shah और मुनीब अख्तर को committee में शामिल कर लिया है। आपको बताते चलें, chief justice Pakistan Yahya Afridi का पहले दिन का बड़ा फैसला उन्होंने दिया है। Chief justice Yahya Afridi ने mansoor ali shah और मुनीब अख्तर को committee का हिस्सा बना लिया है। Chief justice Yahya Afridi justice कम chief justice Pakistan Yahya Afridi का पहले दिन बड़ा फैसला। Chief justice Yahya Afridi ने mansoor ali shah और मुनीब अख्तर को committee में शामिल कर लिया है। आपको बताते चलें, chief justice Yahya Afridi ने पहले दिन का बड़ा फैसला दिया है, जिसके तहत justice mansoor ali shah और मुनीब अख्तर committee में शामिल किए जाएंगे। Chief justice Yahya Afridi जजेस committee के सरबराह होंगे। Supreme court practice and procedure committee की तश्कील नौ का नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। justice Yahya Afridi ने पाकिस्तान के तीसवें chief justice की हैसियत से हलफ उठाया और हलफ उठाते ही chief justice Yahya Afridi हमें इन एक्शन नजर आए और उन्होंने पहले ही दिन का बड़ा फैसला देते हुए mansoor ali shah और मुनीब अख्तर को committee में शामिल कर लिया है। Chief justice Yahya Afridi ने कहा है कि वो पाकिस्तान की अवाम के लिए कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाएंगे।